एवलिन शर्मा से लेकर Dia Mirza तक बॉलीवुड इंडस्ट्री में कई एक्ट्रेस ऐसी है जिन्होंने शादी के तुरंत बाद यानी नौ महीने या उससे पहले बेबी को जन्म दिया है। इनमें एवलिन शर्मा, Dia Mirza, दिवंगत Sridevi, कोंकणा सेन शर्मा समेत कई हीरोइंस के नाम शामिल है। Dia Mirza बिजनेसमैन वैभव रेखी से शादी के बाद जब Dia Mirza हनीमून पर गई थी तब उन्होंने बेबी बम के साथ तस्वीर शेयर कर अपनी प्रेगनेंसी की जानकारी फैंस को दी थी और आज उन्होंने फैंस को चौंका दिया ये बताकर कि उन्होंने मई चौदह को एक बेटे को जन्म दिया है जिसका नाम उन्होंने रखा है अव्यान आज़ाद। इसकी डिटेल जानकारी उन्होंने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट के जरिए दी है। एवलिन शर्मा एवलिन शर्मा ने इस साल पंद्रह मई को long term boyfriend doctor Tushar Bhindi से शादी की थी। शादी के दो महीने बाद ही वो प्रेग्नेंट है। इसकी जानकारी उन्होंने खुद सोशल मीडिया पर शेयर की है। एमी जैक्सन अभिनेता अक्षय कुमार के साथ फिल्म सिंह is bling में नजर आ चुकी एक्ट्रेस एमी जैक्सन भी रिपोर्टेडली अपनी शादी से पहले प्रेग्नेंट हो गई थी और उन्होंने बेटे को जन्म दिया था। उन्होंने साल दो हज़ार उन्नीस में अपने बॉयफ्रेंड जॉर्ज पनायोटो के बच्चे को जन्म दिया था। एमी के बेटे का नाम है Andrea Skaggs. Lisa Haydon Lisa Haydon ने अपनी शादी से पहले खुद को प्रेग्नेंट होने का खुलासा किया था। जनवरी दो हज़ार सत्रह में उन्होंने ये गुड न्यूज़ इंस्टाग्राम पर शेयर की। बता दें कि उन्होंने साल दो हज़ार सोलह के अक्टूबर महीने में बॉयफ्रेंड डीनो लालवानी से शादी की थी। नताशा स्टैंकोविक नताशा स्टैंकोविक ने साल दो हज़ार बीस में ही क्रिकेटर हार्दिक पांड्या से शादी की थी। गौरतलब है कि नताशा शादी से पहले ही प्रेग्नेंट हो गई थी। इंटरेस्टिंगली दोनों ने अपनी प्रेगनेंसी और शादी का ऐलान मई इकतीस दो हज़ार बीस को ही किया, जिससे उनके फैंस सरप्राइज रह गए। इनसे पहले कई सितारों ने ऐसे अनाउंसमेंट कर सभी को चौंका डाला। देखिए ये लिस्ट।